आए देखें कि किस तरह से ये वर्किंग जो है अगले क्वेश्चन में नज़र आएगी कि किस तरह से, थोड़ा सा डिटेल क्वेश्चन है ये, डिटेल इन दी सेंस कि थोड़ी सी फिगरें ज़्यादा हैं, अदरवाइज़ प्रोसेस सेम है, तो परेशानी वाली बात नहीं होनी चाहिए। आइडिया हो जाएगा आपको कि सवाल कंसोलिडेशन में कैश फ्लो का जो है वो किस तरह से आ सकता है और कैसे उसमें फिगरों को एडजस्ट करना है। तो ये सवाल थोड़ा सा बड़ा है क्योंकि एक एक्सेल पर किया गया था तो उसकी फ़ोटो यहाँ आई हैं। कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट दी है कॉक्स लिमिटेड की और उन्नीस और बीस दोनों सालों की। शेयर अथोराइज, अथोराइज को जमा नहीं करते, याद रखें। इसके ना आप यूँ कहते हैं ये अंडरलाइन कर देते हैं कि इसमें एडिशन में नहीं आते। ये इशूड आएंगे जिसमें आपने प्रेफरेंस शेयर्स भी हैं और ऑर्डिनरी शेयर्स भी। ये मेरे ख्याल में आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए कि सम टाइम हम सिर्फ ऑर्डिनरी शेयर ही इशू नहीं करते बल्कि कुछ प्रेफरेंस शेयर भी इशू करते हैं। तो फ़र्क क्या होता है कि प्रेफरेंस शेयर्स पर आप एक सर्टन अमाउंट का डिविडेंड पहले से तय कर देते हैं कि उनको देना ही देना है, यानी ऑर्डिनरी से पहले उनको देना पड़ता है सेवन परसेंट। जनरल रिजर्व्स हैं, प्लांट रिप्लेसमेंट रिजर्व है, ये वो सरप्लस वाली जो बात है। अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है, डिबेंचर्स हैं, नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट है, represented by goodwill arising on consolidation, और उसके पास एक्सेस एसेट्स पर समरी, और ये एसोसिएट कंपनी की यानी बैलेंस शीट। अच्छा, कंटिन्यूएशन में देखें एसेट साइड पर stock and work in progress. Work in progress means वो चीज़ें अभी कंप्लीट नहीं हैं, अभी प्रोसेस में हैं। डेटर्स हैं और डेफर्ड रेवेन्यू एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस। ये होता है कि सम टाइम आप एक लॉन्ग टर्म के लिए कमिटमेंट कर बैठते हैं एडवर्टाइजिंग एजेंसी से, तो आप टोटल एक्सपेंस को बैलेंस शीट में, इनकम स्टेटमेंट में चार्ज नहीं करते बल्कि उसको प्रोपोर्शनेट कर लेते हैं। तो ये डेफर्ड मीन्स कि अगर इस ये अगर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जाएंगे ना, इस यानी डेफर्ड में से जाएंगे तो आउटफ्लो नहीं बनेगा, क्योंकि आउटफ्लो तो तब हो गया जब आप दे चुके हैं। तो ये भी एक नई चीज़। फिर इसमें कैश का ओपनिंग बैलेंस और भी है इस तरह से लाइबिलिटीज़ में। अच्छा, इसमें जो बैलेंस शीट बनी हुई है ना, ये थोड़ी सी डिफरेंट इसलिए है कि बैलेंस शीट प्रेजेंट करने के कई तरीके हैं। एक है कि आप प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट से शुरू करें और फिर करंट एसेट्स लें, उसमें से करंट लाइबिलिटीज़ माइनस करें, वर्किंग कैपिटल निकालें, वो करंट, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट में ऐड करें और टोटल में से लॉन्ग टर्म माइनस कर दें और इक्विटी में आ जाएं, या इसको रिवर्स कर लें, पहले आप इक्विटी को ले लें फिर लॉन्ग टर्म को ले लें, इस तरह से भी है। तो बैलेंस शीट किसी तरह से भी बनी हो, एक्चुअली दोनों साइडें बराबर ही होती हैं। समरी ऑफ फिक्स्ड एसेट्स में देखें डिटेल दी है उसने, ज़ाहिर है ज़्यादा है तो उसने डिटेल बता दी कि शुरू में इतने थे, एडिशन इतने का हुआ, डिस्पोजल इतने की हुई और क्लोजिंग में ये रहा, डेप्रिसिएशन ये चार्ज की, at the end of the day balance sheet में जो फिगर नज़र आ रही है वो डिटेल ये है। मेरी बात समझ में आ गई कि जो हमने एक फिगर दी हुई है ना उधर, तो प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट की नाइनटीन की और ट्वेंटी की, ये उसकी डिटेल्स हैं।
इसी तरह कंसोलिडेटेड प्रॉफिट लॉस अकाउंट में देखें कि सेल्स टर्नओवर आपको दी गई है और ये जो अब एक्सपेंसेस की डिटेल दी है, ये आप देखेंगे कहीं माइनस नहीं हुई है। उसकी रीज़न ये है कि ये रिक्वायरमेंट है कि जी आप इसको दिखाएं, यानी ये एक रिक्वायरमेंट है लॉ की कि जी डायरेक्टर्स को जो भी दिया जाएगा दिखाना पड़ेगा, ऑडिटर को जो भी दिया जाएगा दिखाना पड़ेगा, डिबेंचर जो भी होगा। इसको यहाँ मेंशन करने की ज़रूरत इसलिए है कि इसमें एक फिगर है डेप्रिसिएशन, ये जो डेप्रिसिएशन है इसमें कैश आउटफ्लो नहीं होता, तो आपने इसकी एडजस्टमेंट के लिए डिटेल दी है। Share of profit of associated company, अब देखिए ग्रुप का है ना तो इसमें एसोसिएट कंपनी भी है, और प्रॉफिट बिफोर टैक्स और टैक्सेशन में कॉस्ट का अपना और एसोसिएटेड कंपनी का भी। अगर आपको याद हो मैंने कहा था कि एसोसिएट कंपनी के केस में उसकी प्रॉफिट बिफोर टैक्स लेते हैं और उसमें से टैक्स माइनस करने के बाद नेट ऑफ टैक्स अपनी इन्वेस्टमेंट में ऐड करते हैं, तो ये वो उसने क्लियर कर दिया। Transfer to general reserve profit में से और प्लांट रिप्लेसमेंट रिजर्व प्रपोज, अब ये भी शायद समझ में आया आपके कि प्लांट रिप्लेसमेंट रिजर्व क्या होता है। भाई देखिए अल्टीमेटली एक प्लांट जो है उसको आपने रिप्लेस तो करना ही होता है, तो कुछ लोग तो इंश्योरेंस कंपनी से इंश्योरेंस पॉलिसी ख़रीद लेते हैं, उसके जो प्रीमियम पे करते चले जाते हैं और जब वो ख़त्म होता है तो उसको वहाँ से पैसे आते हैं, आप रिप्लेस कर लेते हैं। और कंपनी खुद से भी, इसको हम सेल्फ इंश्योरेंस कहते हैं, कंपनी खुद से ही एक रिप्लेसमेंट रिजर्व क्रिएट कर लेती है। लेकिन जो प्रोविज़न फॉर डेप्रिसिएशन है, प्लीज़ ये रिप्लेसमेंट रिजर्व में नहीं होती, याद रखें ये रिप्लेसमेंट रिजर्व नहीं है, ये तो प्रॉफिट में से शेयर कर रहे हैं आप अलग से। प्रपोज डिविडेंड प्रेफरेंस का और ऑर्डिनरी का, और बैलेंस ब्रॉट फॉरवर्ड और कैरिड फॉरवर्ड और डेल्ट विद कॉक्स और सब्सिडरीज एसोसिएट, तीन है ना, होल्डिंग, सब्सिडियरी और एसोसिएट, तो आपने तीनों के जो है ना डिटेल दे दी है। अब रिक्वायरमेंट सिंपल है, देखें, you are required to prepare a consolidated cash flow statement for the year 31 December 2020 in a form suitable for publication. तो फॉर पब्लिकेशन पर्पस एक्चुअली हम आपसे ये एक्सपेक्ट नहीं करते इस कोर्स में कि आप इतने बड़े सवाल को हैंडल कर सकें, लेकिन अगर आप लर्न करना चाहते हैं तो आई सजेस्ट कि आप इसको एक्सेल पर डालें, और एक्सेल एक्सेल में डालने से बहुत आसानी हो जाती है, वर्कशीट बन जाती है और सारी चीज़ें सामने हो जाती हैं। अब देखें ना, यहाँ तो छोटी छोटी स्लाइड दिखा रहा हूँ, एक्सेल में तो सारी चीज़ें ऐसे फैल जाती हैं, एक खोलें दो खोलें सब नज़र आ जाएंगे, तो देर एंड देन कंक्लूजन हो जाती है, तो वो ज़रा आसान हो जाएगा इंशाल्लाह। Thank you जी।